तो एक तरह से यह लोग ज़मीन के नीचे से अटैक की तैयारी कर रहे हैं तो दूसरी तरफ पानी के अंदर से भी अटैक की तैयारी कर रहे हैं और हो सकता है इसके बाद ये आसमान से भी अटैक करने के लिए मिसाइल्स बना लें। पीएलए आर्मी की सबमरीन भी इन मिसाइल्स को लॉन्च कर सकती है। अब जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग चीन के पास कौन-कौन से हथियार हैं और यह सब काफ़ी है चीन के लिए न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के लिए, और इसलिए अमेरिका और रूस आपस में कई तरह के वेपन्स की टेस्टिंग करने में लगे हुए हैं। लेकिन चीन भी यहाँ पर कुछ गलतियाँ कर रहा है। तो अब सवाल यह है कि ये जानकारी आप लोगों के लिए कितनी ज़रूरी है। इस दुनिया में लगभग 12,000 वेपन्स या हथियार हैं और मैं यहाँ किसी छोटे मोटे हथियार जैसे guns, pistol, grenade, machine gun या रॉकेट लॉन्चर ऐसे हथियारों की बात नहीं कर रहा हूँ। तो आगे वीडियो में मैं कभी भी हथियार या वेपन शब्द का यूज़ करूँ तो समझ लेना कि यहाँ पर बड़े हथियारों की बात हो रही है, जैसे कि न्यूक्लियर वेपन्स। तो इस दुनिया में लगभग 12,000 वेपन्स हैं। इनमें से पाँच हज़ार आठ सौ नवासी रसिया के पास हैं और पाँच हज़ार दो सौ चौवालीस अमेरिका के पास है। इन हथियारों के मामले में अमेरिका लिस्ट में दूसरे नंबर पर आता है और चीन आता है तीसरे नंबर पर। और ऐसा माना जाता है कि चीन के पास सिर्फ 410 वेपन्स हैं और चीन अब और भी ज़्यादा वेपन्स बना रहा है जिनकी गिनती इन 12,000 से अलग होने वाली है। और चीन जो अपना सबसे बड़ा हथियार बना रहा है उसका नाम है सीलोस। तो आखिर क्या कारण है इन सब के पीछे और चीन के द्वारा फैलाए जाने वाले र्यूमर्स का असली सच क्या है, इस वीडियो में हम यही समझने वाले हैं। तो 2019 तक चीन के पास ऐसे सिर्फ 200 वेपन्स थे, लेकिन आज के टाइम पर चीन के पास 410 वेपन है और यह कोई मामूली नंबर नहीं है। और चीन इन सबको गैरकानूनी तरीके से बना रहा है क्यों-, क्योंकि इस तरह के वेपन्स को बनाने के लिए कुछ ऑर्गेनाइजेशंस की परमिशन लेनी होती है जो कि चीन नहीं ले रहा है। और कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन के पास 2027 तक 700 वेपन्स होंगे और 2030 तक पूरे 1000 वेपन्स। यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट ने 2021 में एक रिपोर्ट पब्लिश की थी जिसके मुताबिक 2035 तक चीन के पास ऐसे 1500 वेपन्स होंगे। लेकिन अब सवाल यह है कि चीन इन वेपन्स की मदद से क्या करने की सोच रहा है। तो आप सबको चीन की आर्मी के बारे में पता ही होगा जिसे पीएलए यानी पीपल्स लिबरेशन आर्मी बोला जाता है। इसी पीपल्स लिबरेशन आर्मी में एक रॉकेट फोर्स होती है और यह अपने द्वारा किए जाने वाले मिशंस के लिए बहुत फेमस है और इस आर्मी को चीन के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग खुद ही कंट्रोल करते हैं। तो अब चीन 300 से 400 के बीच सॉलिड फ्यूल मिसाइल्स बना रहा है जिन्हें सीलोस बोला जाता है और इन सबको यमन, हामी और जिलांताई रीजन्स में बनाया जा रहा है। अब कुछ लोग सोचेंगे कि सीलोस क्या है, तो सीलोस एक ऐसी जगह है जहां पर अंडरग्राउंड में मिसाइल्स को रखा जाता है और मिसाइल्स वॉर के टाइम पर या जब भी इनकी ज़रूरत होती है उस टाइम पर ज़मीन से ही बाहर निकलकर अटैक करती हैं। और अगर इसके ऊपर कुछ हैवी वेपन गिरता भी है तो उससे भी इसे अच्छी तरह से प्रोटेक्ट किया हुआ है।
अब इन सीलोस को सिर्फ बनाया ही नहीं जाता बल्कि इनका मेंटेनेंस भी करना ज़रूरी होता है। अमेरिकन डिफेंस डिपार्टमेंट की रिपोर्ट के मुताबिक चीन 300 से 400 सीलोस बना रहा है और सिर्फ अमेरिका ही नहीं बल्कि बुलेटिन ऑफ एटॉमिक साइंटिस्ट ने भी इस पर अपनी रिपोर्ट दी थी, जिसमें अलग से एक चैप्टर है चीन न्यूक्लियर वेपन्स 2024, जिसमें लिखा है कि चीन अपने न्यूक्लियर वेपन्स में इतना एक्सपेंशन करने वाला है जितना आज तक किसी भी देश ने नहीं किया है। सीलोस को इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स के लिए बनाया जा रहा है। तो यह बहुत ही लंबी रेंज की ऐसी मिसाइल होती है जो हज़ारों किलोमीटर तक के दूर के देश पर भी अटैक कर सकती है। तो अब यह तो तय हो गया है कि चीन कुछ अलग ही करने की सोच रहा है, लेकिन अब सोचना यह है कि यह किस तरह की मिसाइल्स हैं जो चीन की गवर्नमेंट के द्वारा बनाई जा रही हैं। और यह सिर्फ सॉलिड फ्यूल मिसाइल्स ही नहीं बल्कि लिक्विड फ्यूल मिसाइल और D F five I C B M S से भी चलेंगे। तो इस तरह से इन सीलोस को दो तरह की मिसाइल्स के लिए बनाया जा रहा है, एक होंगे सॉलिड फ्यूल्स और दूसरी होगी लिक्विड फ्यूल के लिए। और इसके बाद है इनका I R B M D F twenty six या डोंगफेंग ट्वेंटी सिक्स, जिसका मतलब है intermediate range ballistic missile Dongfeng twenty six. यह लोग इसे भी बना रहे हैं। फिलहाल चीन में जो मिसाइल काम कर रही है वह है डी एफ ट्वेंटी वन। इसी डी एफ ट्वेंटी वन को हटाकर इसकी जगह पर इस डी एफ ट्वेंटी सिक्स को लगाया जाएगा। तो क्या इन सभी मिसाइल्स को अंडरग्राउंड में ही रखा जाएगा? तो ऐसा भी नहीं है। पी एल ए आर्मी की सबमरीन भी इन मिसाइल्स को लॉन्च कर सकती है। J L three S L B M S को भी चीन के द्वारा ही बनाया जा रहा है, जो कि बिल्कुल जीरो नाइन्टी फोर बैलिस्टिक मिसाइल्स जैसी सबमरीन के जैसी है। तो एक तरह से यह लोग ज़मीन के नीचे से अटैक की तैयारी कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ पानी के अंदर से भी अटैक की तैयारी कर रहे हैं और हो सकता है इसके बाद ये आसमान से भी अटैक करने के लिए मिसाइल्स बना लें। एच सिक्स बॉम्बर्स को भी न्यूक्लियर मिसाइल्स के लिए ही चीन द्वारा तैयार किया गया है और उनके पास पूरी कैपेबिलिटी है न्यूक्लियर मिसाइल्स को कंट्रोल करने की। और सिर्फ एच सिक्स ही नहीं बल्कि इनके पास एच ट्वेंटी बॉम्बर्स भी हैं। तो चीन आसमान से तो इन मिसाइल्स को लॉन्च करने के लिए इतना स्ट्रॉन्ग प्लेटफॉर्म तैयार कर रहा है। तो अब जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग चीन के पास कौन-कौन से हथियार हैं। डी एफ ट्वेंटी सिक्स और D F one zero eight international range ballistic missiles हैं और लगभग इसी की सिमिलर इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स जो कि छः D F five A missile हैं और साठ D F five B missiles हैं। इसके अलावा चौबीस D F thirty one A और चौंसठ हैं D F thirty one A G. D F forty one चौरासी हैं और 72 सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल हैं, 10 एच सिक्स बॉम्बर एयरक्राफ्ट हैं। इसका मतलब है कि चीन एक बहुत बड़ी आर्मी बना रहा है। इनके पास बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लोसिव वेपन्स हैं और रॉ मटेरियल तो है ही। 2024, 2030 और 2035 की कैलकुलेशन के हिसाब से चीन बहुत बड़े वेपन्स बनाने में लगा हुआ है। International panel on fissile material के हिसाब से चीन के पास 14 टन हाईली एनरिच्ड यूरेनियम है, 2.9 टन सेपरेटेड प्लूटोनियम है और यह सब काफ़ी है चीन के लिए न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के लिए। तो अब क्योंकि चीन और अमेरिका के वेपन्स के डेवलपमेंट को लेकर कंपटीशन चल रहा है, तो चीन अपने वेपन्स को बहुत ही हाईली तरीके से बना रहा है। अमेरिका को विश्वास है कि इस कंपटीशन को सिर्फ वेपन्स को बनाकर ही रोका जा सकता है और इसलिए अमेरिका और रूस आपस में कई तरह के वेपन्स की टेस्टिंग करने में लगे हुए हैं। और इन वेपन्स को बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि अगर तुम मुझे मारोगे तो मैं भी तुम्हें मारूंगा। अमेरिका और रूस के बीच एक स्टार्ट नाम की संधि या ट्रीटी हुई। स्टार्ट का मतलब है स्ट्रेटेजिक आर्म रिडक्शन ट्रीटी। इसमें इन्होंने यह तय किया था कि एक दूसरे के ऊपर वेपन्स का इस्तेमाल करके फाइट नहीं करेंगे। इन लोगों के पास लगभग 5000 वेपन्स हैं, जिनमें से 1200 आउटडेटेड हैं, जो ठीक से काम नहीं कर रहे हैं। तो यह चीन के लिए भी एक प्लस पॉइंट हो सकता है, क्योंकि ये आज के वेपन्स के मुकाबले बहुत ही पुराने इन्वेंशंस हैं। तो चीन के लिए इनको हराना बहुत ही आसान हो जाएगा। लेकिन चीन भी यहाँ पर कुछ गलतियाँ कर रहा है। वैसे तो डी एफ ट्वेंटी वन और D F thirty one nuclear type weapons हैं, लेकिन यह भी आउटडेटेड हो चुके हैं। तो क्या चीन इनको भी दोबारा से बनाएगा या उनकी जगह पर कुछ नए वर्जन लाएगा? तो अब चीन के पास बहुत से वेपन्स हैं, तो अब अगर किसी देश को चीन से लड़ना होगा तो उसे इन्हीं के मुकाबले के वेपन्स तैयार करने होंगे। तो अब सवाल ये है कि ये जानकारी आप लोगों के लिए कितनी ज़रूरी है। तो देखिए, चीन इंडिया का दुश्मन है, जो हमेशा किसी ना किसी तरीके से इंडिया का नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता रहता है। अब वो बात अलग है कि इंडिया के फॉरेन कंट्रीज़ के साथ रिलेशंस हैं तो वह इंडिया की मदद करेंगे, लेकिन इंडिया को भी अपने वेपन्स इस तरह से तैयार करने चाहिए कि वह चीन का खुद ही मुकाबला कर सकें। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी चाइना के द्वारा बनाए जा रहे न्यूक्लियर वेपन्स के बारे में। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसी वीडियो के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।